कर दो चलो फ्रेंस आपका एक बर फिर्स द्वागत है प्राइम टेक गुरूबर तो अभी जो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अभी जो ऑप्शन एवेलेबल है बाइनस पे कि आप अपनी खुद की एनेफ्टी कर सकते हैं बट अभी सभी को प्रॉब्लम या रहा है कि वह सब्सक्राइब करना है अब क्रिएट जो लिखा हुआ है इस पर क्लिक करना है अब ओपर देखेगा यह सौरी यू डॉन्ट हैव मेंट परमीशन तो यह सभी को तो अब इसका रीजन क्या है उसके लिए मैंने कॉंटक किया बाइनस को बाइनस सपोर्ट को तो अब मैं उसक सब्सक्राइब करते हैं सबको पता है यह चीज की बाइनस कोई नॉर्मल आपका प्लैटफॉर्म नहीं है तो अगर सब इस पर अपलोड करने लगे विदाउट रीजन यह कुछ भी तो इस पर काफी सारी हो जाएंगी तो इसके लिए बाइनस ने अभी जो स्टार्ट किया आब है सिर्फ और हेंड्रेड लोगों के लिए हैं सिफ सो लोग यहं जो अभी एनस क्रेट कर रहेंए बाकि आप कैसे कैसे कर सकते हैं उसका इस टैप्स यह लेक用 है जो आपको स्क्रीन पे दिखा रहा आए आपको सबसे पहले जाए औरम क्रेंशD by JAMES यह करना है और email में क्या क्या information देनी है नीचे देखे सभी लिखा हुआ है यह लिखा हुआ है briefs self introduction your social media account Instagram Twitter Facebook और अधर जो भी आपका what's your understanding of NFT NFT जे आप क्या समझते हैं why do you want to apply for Binance NFT innovation creator program तो मतलब आप इसके लिए क्यों apply करना चाहते हैं Binance के लिए specialty क्यों apply करना चाहते है what is your previous samples आपने last आपके samples क्या थे work samples आपके और नीचे दिया हुआ है किस किस को support करे गए MP4 MPEG यह सभी format दियो है और 50 MB Max रहे गए इसका तो यह सभी details आपको send करनी होगी Binance को उसके बाद Binance आपकी application को देखेगा और उसके बाद आपको permission मिलेगी इस पर अपनी NFT upload करने के लिए तो उसके बाद आप यह देखें यहां पर लिंक दिया हुआ है उससे लिंक से यहां पर आते हैं वही सेम चीज जो मैंने आपको बताई सभी यहां पर step by step लिखा हुआ नीचे की कैसे कर सकते हैं और activity period क्या है इसका सब उपर दिया हुआ है यह उपर दिया हुआ है email id और नीचे सभी detail दिया हुआ है तो अभी directly तो आप इस पर नहीं कर सक किजिए और अगर आप apply कर चुके तो कमेंट कीजिए नहीं किया है तो भी comment कीजिएगा thank you हुआ ए